नमस्कार, आप देख रहे हैं Sports Chat, मैं हूं शशांक सिंह। और भारत और न्यूजीलैंड सीरीज में पहले वनडे में भारत को जीत तो मिली 12 रन से, लेकिन 131 पर 6 से स्कोर पहुंच गया था। 350 के लक्ष्य का चेज करते हुए, पीछा करते हुए न्यूजीलैंड का दो सौ तिरानवे पर 6, यानी एक सौ बासठ रनों की साझेदारी हुई सैंटनर और ब्रेसवेल के बीच में और 102 गेंदों पर मात्र। और वहां से भी मैच जो है वो अंतिम ओवर में था, बाल बाल बच गए यूं कहें तो गलत नहीं होगा। और भारतीय टीम पहला मुकाबला जीतने में सफल रही, लेकिन इस जीत से भारत के लिए सीख बहुत ज्यादा है। पांच पॉइंट्स में वो सारी सीख हम आपको बताएंगे। और सबसे पहला जो उसका पॉइंट है वो ये है मेरे दोस्त कि क्या जो भारतीय टीम है वो ishan kishan के बैटिंग ऑर्डर को फिक्स कर सकती है? क्योंकि अभी अगर आप देखें तो सबसे पहली जो चीज है, आपको मैं स्कोर कार्ड दिखा देता हूं। आप इस स्कोर कार्ड को देखिए, यहां पर ishan kishan जो है उन्हें मध्य क्रम में भेजा गया। ishan kishan क्या करते हैं? ishan kishan ऊपर बल्लेबाजी करते हैं। ओपन पे ही उन्होंने वो दोहरा शतक लगाया है और ओपनिंग बल्लेबाजी में ही वो अपने मौके को भुनाया है उन्होंने। अब ऐसे में किसी भी प्लेयर को अगर आप दूसरा रोल दे देंगे तो वो उसमें बिल्कुल से फिट इन नहीं हो पाता है। तो ishan kishan का जो बैटिंग ऑर्डर है वो आपको फिक्स करना होगा, लेकिन वो क्यों करना होगा ये भी आपको समझना होगा कि उसके पीछे भी वजह है। वजह ये है क्योंकि ये जो खिलाड़ी है ये कोहराम मचा रहा है। अब आप इनके जो पिछला प्रदर्शन है shubman gill का वो आप देख लें तो एक सौ उनचास गेंदों में दो सौ आठ रन। हालांकि shubman gill जो है वो क्लासी बल्लेबाज हैं, किसी भी जगह पर फिट इन हो सकते हैं, लेकिन बहुत ही अटैकिंग प्लेयर हैं और साथ ही साथ में शुरुआत में जब वो ओपन करते हैं तो वो गैप फाइंड आउट करते हैं। आपने उनकी बल्लेबाजी देखी होगी तो वो लगातार चौके छक्के लगाकर, चौके ज्यादातर लगाकर वो अपने रन्स बनाते हैं। अब इसमें उनका जो पूरा रिकॉर्ड आप देख लीजिए, ये बतौर ओपनर है और उन्होंने रिकॉर्ड भी बना दिया है उन्नीस मैचों में सबसे तेज भारतीय होने का, हजार रन तक पहुंचने वाले और उनहत्तर की औसत से। ऐसे में इस खिलाड़ी के साथ छेड़छाड़ की नहीं जा सकती। Rohit Sharma Rohit Sharma है, तो ऐसे में ishan kishan का बैटिंग ऑर्डर ये डिसाइड करना होगा भारत को, वरना भारत को आ सकती है दिक्कतें पेश। अब इसके बाद जो दूसरा पॉइंट है वो Rohit Sharma से ही जुड़ा हुआ है कि क्या Rohit Sharma जो है वो बड़ा स्कोर बनाएंगे। हालांकि मैं ये जानता हूं कि उनकी जो वनडे पारियां हैं, अगर आप वनडे पारियां देखें तो दो हज़ार बीस से शतक नहीं आया है, जनवरी में आया था, लेकिन उसके हिसाब से अगर आप देखोगे तो तीन साल से ऊपर हो गया। लेकिन जब आप वनडे पारियां देखते हैं तो पंद्रह से सोलह पारियां पहले ही, सोलह पारी पहले ही वो शतक आया था। जब आप पूरी ओवरऑल इंटरनेशनल पारियां देखते हैं तो वो पारियां जो हैं वो इक्यावन बावन पहुंच जाती हैं, जो कि थोड़ा सा डिस्टर्बिंग आंकड़ा है अगर आप Rohit Sharma का जिक्र करें। तो ये थोड़ा इंटरेस्टिंग बात है कि कब आएगा Rohit Sharma का शतक, और इस पर जरूर भारतीय टीम की जो निगाहें हैं वो टिकी होंगी, क्योंकि जब वो आएगा तब भारत एक और लेवल ऊपर चला जाएगा, क्योंकि Rohit Sharma को बड़े स्कोर्स लगाने के लिए जानते हैं। यहां पर भी अच्छे दिख रहे थे लेकिन वो स्कोर नहीं आ सका। तीसरा और महत्वपूर्ण पॉइंट क्या है वो आप यहां पर देखिए कि जो थर्ड पॉइंट है वो है hardik pandya का फिटनेस इशू, यानी कि क्या वो फिट है, क्योंकि हमने देखा जो श्रीलंका के खिलाफ पहला वनडे भी खेला गया इस साल, टी ट्वेंटी खेला गया इस साल का, वहां पर भी उनको निकल हो गया था, बैक में तकलीफ हो रही थी, उन्होंने कहा कि ये पानी नहीं पिया, ये नहीं हुआ। यहां पर भी हमने देखा कि कल उनकी बैक को वो ठीक करने की कोशिश कर रहे थे फिजियो। मेरा बस इतना सा कहना है कि अगर hardik pandya 10 ओवर नहीं डाल पाएंगे, अगर वो फुल्ली फिट hardik pandya नहीं है तो वो टीम में बिल्कुल जरूरी नहीं है। ये आपको देखना होगा, एक अनफिट खिलाड़ी से एक ही डायमेंशन का कोई खिलाड़ी हो वो ज्यादा जरूरी है। तो लेकिन हमारी जीत के लिए, हमारी बैलेंस के लिए hardik pandya को फिट करना होगा और वो बेहद अहम कड़ी है इस पूरी टीम के, और क्योंकि वो बैलेंस लाते हैं। तो hardik pandya का फिटनेस इशू उसको एड्रेस जल्दी से करना होगा। और इसके आगे जो सवाल है वो अहम सवाल है मेरे दोस्त कि वाई Shardul ओवर उमरान, क्योंकि नंबर 8 पर जब आप ऑलराउंडर की बात करते हैं तो क्या आप उमरान मलिक की रफ्तार को कम तरजीह देते हैं जो वो आपको मिडिल ओवर्स में विकेट लेकर देते हैं, और साथ ही साथ में जो पार्टनरशिप में वो विकेटें दिलवाते हैं दूसरे गेंदबाजों को, ये उनके आंकड़े हैं। 7 मैचों में 12 विकेट वो ले चुके हैं, 25 की औसत से। लेकिन बात यहां पर इंपॉर्टेंट ये है कि उनकी स्ट्राइक रेट देखिए और औसत देखिए। स्ट्राइक रेट 24 की, यानी हर 4 ओवर में विकेट लेते हैं, एवरेज 25 की, यानी हर 25 रन पर वो विकेट लेते हैं। वहीं जब आप तुलना Shardul ठाकुर से करते हैं तो वो तुलना जो है वो थोड़ी सी अलग हो जाती है, यानी कि उनकी 33 की औसत है, हर 33 रन पर विकेट लेते हैं और हर छठे ओवर में यानी कि 32वीं गेंद पर वो विकेट लेते हैं। तो ये जो आंकड़े हैं मेरे दोस्त, ये बहुत ज्यादा ऑगर वेल नहीं करते हैं अगर आप वाकई में एक तुलना करना चाहते हैं तो। पांचवा पॉइंट क्या है? पांचवा पॉइंट बड़ा सीधा सा है, जैसा मैंने कहा कि बॉलिंग वीक है, यॉर्कर्स नहीं डाल रहे हैं जो गेंदबाज हैं। और अगर आप इंडिया का जो बॉलिंग कार्ड है वो देखेंगे तो ये तस्वीर आपको सामने साफ हो जाएगी। मोहम्मद शमी जिन्होंने 5 ओवर में महज 15-16 रन दिए, उसके बाद छठे ओवर में विकेट लिया, वो कितनी कुटाई खाते हैं अंतिम के 4 ओवरों में देख लीजिए। 10 ओवर में 69 रन, यानी कि अंतिम के जो 4 ओवर हैं उसी में उन्होंने 50 रन खा लिए। तो ये पिटाई जो है ये भारत की हार का सबब बन रही है और इससे सीखना होगा क्या मोहम्मद शमी भी उसी राह चल गए हैं जहां पर भुवनेश्वर कुमार थे पिछले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में कि अंत में ओवर्स मत डलवाइए, इनसे यॉर्कर नहीं हो पा रही है, नहीं हो पा रही है तो फिर ऐसे ही पिटाई होगी भाई। और उसके अलावा भी आप देखें, अगर आप एक सिराज को छोड़ दें, एक Kuldeep Yadav को छोड़ दें, सबकी जमकर धुनाई हुई है। कोई भी गेंदबाज जो है वो यॉर्कर नहीं डाल पा रहा था और Shardul ठाकुर को तो यही नहीं समझ आ रहा था कि गेंदबाजी करनी कहां है। वो ऑफ साइड पे फील्ड पे डाल रहे थे, सारी गेंदें वाइड हो रही थी। वो मिडल स्टंप पे आते थे, ब्रेसवेल जो है वो उन्हें घुमा देते थे लेग साइड पर और वहां पर छक्के चौके खा रहे थे। तो ये क्योंकि स्पीड नहीं है उनके पास, ये आपको समझना होगा। और यहां पर बाकी जितने भी गेंदबाज हैं उनकी सबकी धुनाई हुई है। ऐसे में मेरे दोस्त, जैसा कि मैंने कहा कि इन पांच पॉइंट्स पर अगर भारत ने विजय पा ली तो वर्ल्ड कप भी विजय पा लेगा। यानी ईशान का बैटिंग ऑर्डर, वैसे तो अभी केएल राहुल आ जाएंगे न्यूजीलैंड सीरीज के लिए अगर हम इसको सीमित रखें। दूसरा, Rohit Sharma का बड़ा स्कोर, वो आना जरूरी है भाई। hardik pandya का फिटनेस इशू मुझे लगता है कि बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Shardul ठाकुर उमरान के ऊपर, इस पर सोचना होगा। और पांचवां पॉइंट, वीक बॉलिंग है, आपको यॉर्कर्स फिक्स करने पड़ेंगे, नहीं किए तो मेरे दोस्त फिर रौला पै जाएगा जी, <laughs> यानी कि दिक्कतें हो जाएंगी। एनीवे, आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है? अगर कोई और पॉइंट जो आप सजेस्ट कर सकते हैं हमारे कमेंट सेक्शन में कीजिए। आप देख रहे हैं Sports Chat, मैं हूं शशांक सिंह, नमस्कार।